अगर मैं आपसे पूछूं आज की डेट में इंडिया में बनने वाले टॉप थ्री वेब शोज का नाम बताइए, इजीली 90 परसेंट लोगों का जवाब सेम टू सेम होगा। Mirzapur का भौकाल जिसके सामने पूरी दुनिया झुकती है, द फैमिली मैन का डेंजरस मिशन जिसमें कॉमेडी छुपी है, और Panchayat के देसी एडवेंचर्स, इससे ज्यादा असली इमोशंस तो हमारी रियल लाइफ में भी नहीं होते। कितना फट से बता दिया ना, लेकिन अगर इन तीनों के बीच में से किसी एक को चुनने को बोला जाए, अब भीड़ बढ़ जाएगी, लोग इधर उधर झुंड बना के खड़े हो जाएंगे। बस कुछ दिन पहले एक बड़ा सा इवेंट हुआ जिसमें लगभग पचास साठ नए शोज रिवील किए थे Amazon Prime ने। सुबह से लेकर शाम तक हम सब ने लगभग छह सात घंटे उस पूरे इवेंट को एकदम ध्यान से देखा, मोबाइल पे आंखें चिपकी हुई थी। लेकिन ऐसा सिर्फ दो बार हुआ जब लोग भी किसी शो को लेकर उतना एक्साइटेड थे जितना खुशी के साथ मेकर्स उनको अनाउंस कर रहे थे। Mirzapur Season 3 और panchayat season 3, इनका फैन फॉलोइंग अलग लेवल का है, ये बात मैं और आप जानते हैं, प्राइम वाले चचा जानते हैं, पूरी दुनिया जानती है। द फैमिली मैन का नाम इस साल के कैलेंडर से हट चुका है, अब 2025 में उसका नया चैप्टर खुलेगा और इस डिले के पीछे का बहुत सॉलिड रीजन है, बताऊं? राज एंड डीके जो फैमिली मैन के क्रिएटर्स हैं, उन लोगों ने 2023 में खुद एक नया शो बनाया था फर्जी, जिसमें शाहिद कपूर के पीछे विजय सेतुपति साहब हाथ धोकर पड़ गए थे और उसी में एक सीन था जब श्रीकांत तिवारी की आवाज सुनाई देती है। अब जिस तरीके का रिएक्शन पब्लिक ने उस सीन को दिया ना, उसकी वजह से राज एंड डीके अब खुद का देसी स्पाई यूनिवर्स बना रहे हैं, बात पक्की है। The family man versus Farzi, ये दोनों शोज को किसी तरीके से आपस में जोड़ने की प्लानिंग चल रही है। शाहिद कपूर वर्सेस तिवारी जी एंड सेतुपति साहब एक साथ। मुझे पता है न्यूज सुन के खूब मजा आया होगा, लेकिन आज का ये Video बनाने का रीजन कुछ और है भाई। आज आप लोगों का टेस्ट लिया जाएगा। तीन अपडेट्स हैं जो पूरा दिमाग हिला के रख देंगे आपका, बड़ा ध्यान से सुनिएगा क्योंकि एंड में इस Video का रिजल्ट आपके हाथों में होगा। Update number one, Mirzapur season three की दुनिया में Munna bhaiyaa के स्वागत के लिए तैयार हो जाइए। इस बार हवा में बातें नहीं, प्रूफ बाहर निकल के आया है। Mirzapur के प्रोड्यूसर रितेश सर ने एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में ऑन पब्लिक डिमांड ये चीज रिवील कर दी है कि yes, Munna Bhaiya is officially coming back sir ji. तो फिर प्राइम चचा के Announcement इवेंट पे जब पूरी टीम Season 3 को रिवील कर रही थी तब देवेंदु उर्फ Munna bhaiyaa क्यों नहीं आए, यही सोच रहे हो? इसका जवाब रितेश सर के इंटरव्यू में है, जिन्होंने बताया कि Munna bhaiyaa वापस तो आएंगे लेकिन पहले जैसा नहीं, कुछ अलग स्टाइल में सरप्राइज। मोटा मोटा मेरे हिसाब से या तो Season 3 में Munna bhaiyaa का फ्लैशबैक दिखाएंगे, लेकिन वो सीन्स जो अभी तक हमने देखे नहीं हैं, माने पास्ट बता के कुछ नया ट्विस्ट डालने के लिए नए सीन शूट करके उनको शो में डाला जाएगा, फिर शायद क्लाइमेक्स में Munna bhaiyaa खुद प्रकट हो जाएं। या फिर एक दूसरी थियोरी है, Munna bhaiyaa एज घोस्ट भूत बन के शो में आ सकते हैं। अरे भाई वो 1920 या फिर राज की तरह भूत नहीं बनना है। देखो Season 3 का जो छोटा सा Teaser था उसमें सबसे बुरे हाल Kaleen Bhaiyaa के लग रहे हैं। अब क्या पता उनके दिमाग की हालत भी थोड़ा सा खराब हो जाए तो, और अगर इनको हर जगह Munna bhaiyaa दिखने लग जाए तो। बाप का बदला फैजल खान ऑलरेडी ले चुके हैं वासेपुर में।
तो क्या इस बार बेटे का बदला एक बाप लेगा Mirzapur में? ये तरीका बहुत आसान है Munna bhaiyaa को शो में बिना लाए भी जिंदा रखने का। बट मैं पर्सनली यही चाहूंगी, जैसा Munna bhaiyaa ने बोला था वो अमर हैं, तो कुछ शॉकिंग ट्विस्ट डालकर उनको सही सलामत जिंदा वापस लाया जाए। तो अब अपडेट नंबर टू की तरफ चलिए, जो आपके लिए panchayat season 3 के दरवाजे खोल देगा। इस बार शो को बनाने का तरीका ही बदलने वाला है। पता चला है कि इस बार ना शो के मेकर्स एक सीजन में पाँच छह अलग अलग छोटी छोटी कहानियां नहीं बताएंगे, सिर्फ एक पे पूरा फोकस डाला जाएगा। माने सचिव जी का चैप्टर प्लस प्रधान जी का बदला और मिसेस प्रधान की हिम्मत एंड यस रिंकी और सचिव जी का ईलू ईलू प्लस वो इमोशनल करने वाला क्लाइमैक्स। इतना सब कुछ ना इस बार Season 3 में अलग अलग देखने को नहीं मिलेगा। मेकर्स ने डिसाइड किया है अब से हर सीजन सिर्फ एक कहानी को बताएगा फुल डिटेल में। और इस बार पूरा शो जीतू भैया और सचिव जी के इर्द गिर्द लिखा गया है। इनका ट्रांसफर ऑर्डर, गांव से इनका कनेक्शन और प्रधान जी से दोस्ती या दुश्मनी, सारे जवाब मिल जाएंगे इस एक सीजन में। और बाकी कैरेक्टर्स का इस्तेमाल करके इनकी लाइफ को कॉमेडी, ट्रेजेडी और सस्पेंस से भरा जाएगा। यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होना कि शो लेस इंटरेस्टिंग हो जाएगा, जी बिल्कुल नहीं। थ्री इडियट्स देखिए आपने, कहानी का फोकस रेंचो पे है, लेकिन क्या वो बोरिंग है? तो अब भैया अपडेट नंबर तीन जो फाइनली आपको पावर देता है, आप डिसाइड करो कौन सा शो आप सबसे पहले देखना चाहते हो। हाँ जी, प्राइम वाले चचा के दोनों हाथ भरे हुए हैं, लेकिन कौन सा हाथ पहले खोलना है वो समझ नहीं पा रहे हैं। Mirzapur एंड Panchayat दोनों शोज एकदम फुल रेडी हैं, डबिंग वगैरह डन है, शूटिंग एकदम फिनिश है, एडिटिंग वगैरह का लास्ट टच तक हो चुका है। ऐसे में सिर्फ पब्लिक है जो सारे कंफ्यूजन को दूर कर सकती है। Mirzapur season three versus Panchayat season three, इन दोनों के बीच में से किसी एक को चुनना पड़ेगा। यहाँ पे ध्यान रखने वाली चीज ये भी है कि दोनों शोज की Release Date के बीच में ऑलमोस्ट तीन चार महीने का फर्क रहेगा, तो सोच समझ कर बताना। कमेंट सेक्शन खुला है आपके लिए एंड यकीन मानिए जैसा हाइप पब्लिक का रिएक्शन बनाएगा वही नाम पहले बाहर निकल के आएगा ऑन प्राइम टीवी। जल्दी बताओ। बाकी Video में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले Video में। Take care, bye bye.